सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकलियों की चैनल को और दबाईए इस नोटिफिकेशन बैल को टेक्नलोजी से जुड़ी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों एक जमाना था जब डॉकॉमेंट्स को हार्ड कोपी में भेजा जाता था एक दूसरे को या फिर हम फोटो कोपी करके भी उसको बेज देते लेकिन अभी हो गया जमाना चेंज अभी सब कुछ हो गया डिजिटल हमको कोई भी डॉकॉमेंट भेज नहुत है हम भेज जैसे मानलो हमने कोई document type किया और उसको PDF में बेज दिया और किसी को mail या फिर scan करके बेज दिया या मानलो कोई हमारे पास कागस्ता उस पे कुछ लिखावा था हमने उसका photo लिया और सामने वाले को बेज दिया scan करके बेज दिया या फिर हमारे पास computer में कोई word file थी और हमने PDF क को बना के बेज दी अब यहां पर प्रॉब्लम या आती है कि PDF जैसी फाइल को एडिट कैसे करें तो आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि बिना किसी सौफ्टर के आप PDF इसकेंड फाइल या किसी फोटो में कोई भी टेक्स को एडिट कैसे कर सकते हैं वो भी बहुत कि आसानी से नमस्कार दोस्तों मैं हूं योगी योगिंद्र आप देखने टेक्निकल योगी चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं तो दोस्तों दो दिन से चल रही है मेरी तब्यत खराब इसलिए में नहीं डाल रहा हूं कोई भी वीडियो सिर्फ कर रहा हूं लाइव आज भी मेरी तबियाद थोड़ी बहुत ठीक हुई है तो मैं सुबह सुबह आपके लिए बना रहा हूं यह वीडियो अगर आवाज में थोड़ी सी खरांस या थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम में लगे तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं क्योंकि मेरा गला भी खराब है और आज हम बात करेंगे कि कोई भी ऐसा PDF डॉकुमेंट किसी ने आपको भेजा है उसमें कोई नेम गलत है एड्रेस गलत है कोई भी टेक्स्ट गलत है तो आप उस PDF फाइल को यानि की फोटो डॉकुमेंट फाइल को कैसे एडिट कर सकते हैं वो भी एक दो किलिक में ठीक है और बिना किसी software के हमें software भी नहीं चाहिए अगर किसी ने कोई paper आपको scan करके भेजा है scan PDF सेम ही होता हो तो scan करके भेजगा तो भी PDF में भेज़ेगा तो इस तरह के जो scan document PDF document होते हैं उनको edit करने के लिए क्या करना पढ़ता हो बता है तो आपको देखिए यह हमारा एक PDF file है आप देख लीजिए यह है हमारी एक PDF file तो अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हमें एक website पर जाना होगा इसका नाम है online ocr.net ठीक है इस website पर जाए आप online ocr.net पर यहां पर नीचे आए यहां पर तीन option मिलेंगे पहला select file का दूसरा output format का और तीसरा convert का ठीक है अब यहां पर क्य पर आ गया है देखिए हां desktop open हो गया हमारा देखिए desktop हो गया तो यह हमारी जो file है PDF वो यह वाली file है तो PDF लिखा हुआ है इस पर हम क्लिक कर देंगे करेंगे देखिए यहां पर मैं open कर रहा हूं तो यह हमारा open हो गया जो भी हमने लिखा हुआ था अब इसमें कुछ भी edit करना है कुछ भी कर सकते हैं मालों मुझे यह जो है ना विद भूम में इंफोर में इसको हटाना है तो मैं इसको हटा रखता हूं और यहां पर मुझे इसकी जगे यह लिखना है about us तो मैंने यह लिख दिया और इसको वापस से क्या करेंगे हम फिर और सेव करेंगे हम इसको वही डेक्सटोप पे और इसका थोड़ा सा नाम चेंज कर देंगे और यह कर देंगे एड़िट इड़िट डोक्यूमाइंट ठीक है ना अब देखिए यह यहां पर तो अब आप देखिए कि जो डॉकुमेंट था आप देखिए यह हमारा था ओर देखे एड़िट इसमें वह एड़िट हो गया है यहां पर उसकी जगे अब आउट तो इस तरह से यह जो वेबसाइट इसमें फिरी में है कोई दिक्कत नहीं है कोई पैसे यह से नहीं लगते हैं फिरी में आप एक दो किलिक में ही अपना कोई भी PDF या के डोकुमेंट्स एड़िट कर सकते हैं अमीर आप से कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी तो आप मुझे नीचे कमेंट कीजे कमेंट करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा है सवाल जवाब देने लाइक होता है तो मैं उस पर जवाब जरूर दूँगा और बहुत अच्छा सवाल पूशते हैं और मुझे लगता है कि यह जानकर इस आपको मिली चे तो उसको भी आप दबा लीजे उससे होगा यह कि जब भी मैं कोई नए वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिकिसन आप तक पहुँच जाएगा कोई भी वीडियो मिस नहीं होग झालच झालच है कियो झालच झालच टयो, एक यह जा हुँचच मिली चेट हैं रओहर बा理 मचा हैं यह होगा डिया है चयँआ से च проблем से जाभ तक भी मैं जानका मुझा फिर देक रघंटाओा route मैं जाब हैं सरदोम शर जानकर यद्नोंते हैं 3lling वालिखें साम भी झालच ए झाल झाल